haratalika Shiv mahapuran katha में गुरुदेव ने जो 30 तारीख को हरतालिका व्रत आ रहा है उससे संबंधित कई सरल उपाय या उससे संबंधित कई जानकारी दी है। गुरुदेव कहते हैं भाद्रपद माह की तृतीया तिथि हस्त नक्षत्र में फुलेरा का अपना ही एक महत्व है। यह जो है आप कोई भी व्रत नहीं कर पाए, कोई भी पूजा पाठ नहीं कराएं, परंतु हरतालिका व्रत को आवश्यक रूप से करना चाहिए। हरतालिका व्रत नहीं भी कर पाए तो आवश्यक रूप से आप सभी को सात जगह के फुलेरा के दर्शन करने चाहिए। इसके बाद महादेव को प्रणाम करके अपने मन की बात भी कहनी चाहिए। गुरुदेव कहते हैं इस दिन भगवान शिव माता पार्वती के सामने साक्षात प्रकट हुए थे और उन्हें धर्म पत्नी अर्थात उन्हें विवाह के लिए अपना सहमति दी थी, अर्थात माता पार्वती ने भगवान शिव को पाया था। इसके साथ ही सात जगह के हो सकता है किसी के घरों में फुलेरा बांधा हुआ हो तो वहाँ पर जाकर दर्शन कीजिए, नहीं तो मंदिर में बांधा हुआ है तो वहाँ पर दर्शन कीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप घर घरों में जाकर करिए, कोई नहीं दिक्कत की बात नहीं। साथ ही कुंवारी कन्याओं के लिए भी बताया, विवाह संबंधी परेशानियां आ रही हों, लड़के हों या लड़की विवाह नहीं हो रहा हो तो सात जगह का फुलेरा का आप सभी को दर्शन करना होगा। साथ ही गुरुदेव ने सभी से यह निवेदन किया कि अन्य दिनों पर तक अन्य दिनों में जहां आप जैसे कि यह पूजा रात्रि को की जाती है, प्रदोष काल में शाम पाँच बजे से शुरू होकर पूरी रात्रि यह पूजा भजन कीर्तन चलते हैं सुबह तक, और सुबह जो है हरतालिका तीज पूजा करने के बाद उसे विदा किया जाता है। ऐसे में आप सभी से जो है निवेदन किया, कॉलोनी में आपके मंदिर हो या किसी भी तरह का आपके आसपास मंदिर हो, अन्य दिनों खुलता नहीं हो तो फुलेरा दूज के दिन रात्रि में मंदिर खोलने का कष्ट करें। महिलाओं को इनके दर्शन कराएं कि जिससे कि कई तरह के कष्टों का निवारण हो और विवाह के से संबंधित कोई जो दिक्कत है वह दूर हो। और साथ ही फुलेरा आवश्यक रूप से बांधे, गुरुदेव ने यह जानकारी दी है। विशेष रूप से फुलेरा आप जो अन्य लोग कहने का मतलब है मंदिर के पुजारी या ट्रस्ट ना बांधते हों तो आप अपनी तरफ से फुलेरा बांधें। अर्थात फुलेरा का अर्थ होता है फूल पत्तियों से जो एक अलग तरह की सजावट की जाती है उसे जो है फुलेरा कहा जाता है। तो गुरुदेव कहते हैं आप अपने हाथ से बांधिए, इससे जो दुख बीमारियां हैं वह दूर होंगी। साथ ही अखंड सौभाग्य में कुंवारी लड़कियों के विवाह न हो रहा हो तो उनके विवाह संबंधी सभी परेशानियां दूर होंगी। आज की जो जानकारी थी जो तीज से संबंधित गुरुदेव ने दी है, हरतालिका तीज तीस तारीख को आने वाला है, तो ऐसे में यह जानकारी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगी। Shree Shivay नमस्तुभ्यम।